हेलो दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल learn bulk में। दोस्तों आज हम समान ज्ञान में जो है हिस्ट्री के टॉप थर्टी क्वेश्चन करने वाले हैं, जो कि बार बार गवर्नमेंट एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए लेट न करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक बात और दोस्तों, जो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं उनका स्वागत है। प्लीज़ आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। धन्यवाद। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, इल्बर्ट विधेयक का विवाद जो है किस वाइसराय से संबंधित था? आपके ऑप्शन है ए लॉर्ड कर्जन, बी जो है लॉर्ड लिटन, सी जो है लॉर्ड रिपन और जो डी है लॉर्ड हार्डिंग। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number B Lord Lytton Lytton. Next दूसरा क्वेश्चन दोस्तों, ब्रिटिश राज के विरुद्ध आंदोलन के लिए जो है नौजवान भारत सभा की स्थापना किसने की? आपके ऑप्शन है ए चंद्रशेखर आजाद, बी जो है सूर्य सेन, सी भगत सिंह और जो डी है विनायक दामोदर सावरकर। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number C Bhagat Singh. Next तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, न्यू इंडिया व कॉमनवेल्थ नामक समाचार पत्र किसके द्वारा जो है शुरू किए गए? आपके ऑप्शन है ए मदन मोहन मालवीय, बी जो है एस सुब्रमण्यम अय्यर और जो सी है एनी बेसेंट और जो डी है लाला लाजपत राय। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number B S Subramaniam Iyer. Next चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, उन्नीस सौ सैंतीस के आम चुनाव के बाद की घटनाओं तथा उसके बाद कई प्रांतों में भारतीय प्रतिनिधित्व की सरकार बनी। इस संदर्भ में जो है कौन सा जो एक स्टेटमेंट जो है रॉन्ग है? आपके ऑप्शन है ए इन चुनावों में कांग्रेस काफ़ी सफल रही जबकि मुस्लिम लीग के जो है बुरी तरह असफल हुई। बी जो है उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत में जो है कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी उभर कर सामने आई। सी जो है यूनियनिस्ट पार्टी तथा कृषक प्रजा पार्टी ने क्रमशः जो है पंजाब और बंगाल में सरकार बनाई। और जो डी है कांग्रेस के जो है कुशासन व अत्याचारों को जो है दर्शन के लिए जो है जिन्ना ने पीरपुर रिपोर्ट तैयार की। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर बी उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत में जो है कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी उभर कर सामने आई। नेक्स्ट पांचवा क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से जो है किसे अंग्रेजी शिक्षा का जो है मैग्ना कार्टा कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ए वुड का आदेशपत्र, बी जो है होर्टोग समिति की रिपोर्ट, सी जो है भारतीय शिक्षा पर जो है लॉर्ड मैकॉले का विवरण और जो डी है इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर बी होर्टोग समिति की रिपोर्ट। नेक्स्ट छठवां क्वेश्चन है दोस्तों, आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? आपके ऑप्शन है A doctor Rajendra Prasad, B जो है जे बी कृपलानी और जो डी है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और जो डी है जवाहरलाल नेहरू। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number C doctor Bhimrao Ambedkar. Next सातवां क्वेश्चन है दोस्तों, चीन मेसोपोटो मेसोपोटामिया और जो है पर्शिया में भारतीय सैनिकों ने इस्तेमाल के खिलाफ कांग्रेस के किस अधिवेशन में जो है प्रस्ताव पारित किया, प्रस्ताव जो है पारित किया गया? आपके ऑप्शन है ए कलकत्ता अधिवेशन 1920, बी जो है दिल्ली अधिवेशन 1923, सी जो है महारा मद्रास अधिवेशन जो है 1927 और जो डी है कराची अधिवेशन 1931। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर बी जो है दिल्ली अधिवेशन जो है 1923। नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन है दोस्तों, कांग्रेस की जैसे संगठन जिसका कोई जनाधार नहीं है और जो केवल एक छोटे से जो है वर्ग विशेष का प्रतिनिधित्व करता है उसे राष्ट्रीय स्तर स्तर का जो है संगठन नहीं कहा जा सकता है। कांग्रेस के संदर्भ में यह जो है स्टेटमेंट किसने कहा था? आपके ऑप्शन है ए नव गोपाल मित्रा, बी जो है औरबिंदु घोष, सी जो है लाला लाजपत राय और जो डी है बाल गंगाधर तिलक। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number B Aurobindo Ghosh. Next नौवां क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में भारत के कौन से जो है वाइसराय ओवेन मेरेडिक्स मेरेडिथ के उपनाम से जो है कविताएं लिखते थे? आपके ऑप्शन है ए लॉर्ड नॉर्थब्रुक, बी जो है लॉर्ड लिटन और जो है सी लॉर्ड रिपिन और जो डी है लॉर्ड डफरिन। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number C Lord Ripon Rip Ripon. Next दसवां क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस केस के सिलसिले में विनायक दामोदर सावर सावरकर को जो है अंडमान निको, निको, निकोबार की कुख्यात सेलुलर जेल में जो है उम्र कैद की सजा के लिए जो भेज भेज गया? आपके ऑप्शन है ए अलीपुर बम केस में, बी जो है नासिक षड्यंत्र में, सी जो है दिल्ली षड्यंत्र में और जो डी है लाहौर षड्यंत्र में षड्यंत्र में। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर सी दिल्ली षड्यंत्र में। नेक्स्ट ग्यारहवां क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की शुरुआत किसी भारतीय द्वारा नहीं की जा सकती थी। यदि किसी भारतीय ने ऐसा आंदोलन शुरू किया होता जिसमें सभी भारतीयों को जो है सा, साथ लेकर चलना होता है तो सारे अफसर इस आंदोलन को शुरू ही नहीं होने देते। कांग्रेस की जो है इस संदर्भ में जो है यह प्रसिद्ध किसने कहा था? आपके ऑप्शन है ए जवाहरलाल नेहरू, बी बाल गंगाधर तिलक, सी जो है दादा भाई नौरोजी और जो डी है गोपाल कृष्ण गोखले। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number B Bal Bal Gangadhar Tilak. Next बारहवां क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से किसकी स्थापना सबसे पहले की गई थी? आपके ऑप्शन है ए टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ जो है फंडामेंटल रिसर्च, बी जो है संगीत नाटक अकादमी, सी जो है सिंदगिरी उर्वरक फैक्ट्री और जो डी है the national news print limited. दोस्तों इसका सही आंसर है answer number A Tata Institute of Fundamental Research. Next तेरहवां क्वेश्चन है दो, दोस्तों, निम्नलिखित में से गुरु ग्रंथ साहिब के जो है मूल लेखक कौन थे? आपके ऑप्शन है ए भाई गुरुदास, बी जो है बंदा सिंह बहादुर, सी बाबा बुद्धा जी और जो डी है बाबा गुर गुरदीत सिंह। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर सी बाबा जो है बाबा बुद्धा जी। नेक्स्ट चौदहवां चौदहवां क्वेश्चन है दोस्तों, उन्नीस सौ चौरासी में भारतीय सशस्त्र सेनाओं द्वारा जो है विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन ग्लेशियर में जो है शुरू किए गए ऑपरेशन का नाम क्या था? आपके ऑप्शन है ए ऑपरेशन विजय, बी जो है ऑपरेशन मेघ मेघदूत, सी जो है ऑपरेशन ब्लैक स्काई और जो डी है ऑपरेशन गंगा। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number D operation Ganga. Next पंद्रहवां क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से भारत के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में जो है वंशागति तथा गोत्र के लिए जो है मातृवंशीय व्यवस्था का जो है अनुसरण किया जा, किया जाता है? आपके ऑप्शन है ए अंडमान निकोबार द्वीप समूह, बी जो है नागालैंड, सी जो है मेघालय और जो डी है सिक्किम सिक्किम। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number D Sikkim. Next सोलहवां क्वेश्चन है दोस्तों, ज्ञान प्रकाश इन इंदु प्रकाश और जो है लोकहितवादी पत्रिकाओं की स्थापना महाराष्ट्र के किस समाज सुधारक ने की? आपके ऑप्शन है ए आर जी भंडारकर, बी जो है महादेव गोविंद रानाडे, सी जो है गोपाल हरि देशमुख और जो डी है बाल बाल गंगाधर तिलक। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number C Gopal Hari Deshmukh. Next सत्रहवां क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से किसकी स्थापना जो है इंपीरियल इंपीरियल रिकॉर्ड विभाग के जो है रूप में की गई थी? आपके ऑप्शन है ए राष्ट्रीय संग्रहालय कलकत्ता, बी जो है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, सी जो है सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी और जो डी है राष्ट्रीय अभिलेख अभिलेख खागर खागार। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number C central reference library. Next अठारहवां क्वेश्चन है दोस्तों, किस युद्ध में जो है रो, रॉबर्ट क्लाइव युद्ध के युद्ध के बंदी थे? आपके ऑप्शन ए प्रथम कर्नाटक युद्ध, बी जो है द्वितीय कर्नाटक युद्ध, सी है तृतीय कर्नाटक युद्ध और जो डी है सात वर्षीय युद्ध। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर बी द्वितीय कर्नाटक युद्ध। नेक्स्ट उन्नीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, बंगाल में जो है द्वैध शासन सत्रह सौ पैंसठ में किसके फरमान का जो है परिणाम था? आपके ऑप्शन है ए ब्रिटिश, बी जो है शाह आलम, सी जो है नवाब सिराजुद्दौला और जो डी है राजा खान। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर सी नवाब सिराजौदा सिराजुदा सिराजुद्दौला। नेक्स्ट बीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इनमें से कौन सी कौन धुरी शक्तियों का जो है हिस्सा नहीं था? आपके ऑप्शन है A Germany, B Japan, C Hungary और जो डी है फ्रांस। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number B Japan. Next इक्कीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, वर्ष सोलह सौ चौहत्तर में शिवाजी के जीवन में कौन सी महत्वपूर्ण घटना घटी थी? आपके ऑप्शन है ए शिवाजी का जो है राजा, बी जो है पुरंदर की जो है संधि, सी सूरत की लड़ाई और जो डी है उपयुक्त में से कोई भी नहीं। आपके ऑप्शन है ए, अरे सॉरी, इसका सही आंसर है दोस्तों आंसर नंबर बी पुरंदर की जो है संधि। नेक्स्ट बाईसवां क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा जो है स्टेटमेंट है कथन सी राजगोपालाचारी के जो है बारे में गलत है? आपके ऑप्शन है ए वे भारत के जो है अंतिम अंतिम गवर्नर जनरल थे, बी जो है उन्होंने जो है बॉम्बे प्रेसिडेंसी के जो प्रीमियर के रूप में जो है कार्य किया, सी उन्होंने स्वतंत्र पार्टी की स्थापना की और जो डी है इनमें से सभी हैं। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर बी, उन्होंने बॉम्बे प्रेसिडेंसी के प्रीमियर के रूप में जो है कार्य किया। नेक्स्ट तेईसवां क्वेश्चन है दोस्तों, नील दर्पण नामक नाटक किस किससे जो है संबंधित था? आपके ऑप्शन है ए संथाल हुल, बी जो है नील विद्रोही विद्रोह, सी जो है पब, पबनामा दंगे और जो डी है दक्कन की दंगे। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर सी पबना दंगे। नेक्स्ट चौबीस क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से जो है किस अधिनियम के जो है द्वारा पहली बार शिक्षा के लिए जो है धन मुहैया करवाया गया था? आपके ऑप्शन है ए चार्टर अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर, बी जो है चार्टर अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे, सी जो है चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह और जो और जो डी है चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर ए चार्टर अधिनियम जो है सत्रह सौ तिहत्तर में किया गया था। नेक्स्ट पच्चीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय सिविल सेवा में जो है शामिल होने वाले पथे शामिल होने वाले पहले भारतीय कौन थे? आपके ऑप्शन है ए रास बिहारी बोस, बी जो है सत्येंद्र नाथ टैगोर, सी देवेंद्र नाथ टैगोर और जो डी है सुरेंद्र नाथ बनर्जी। दोस्तों इसका सही आंसर है answer number B Satyendra Nath Tagore. Next छब्बीसवां क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से जो है विभिन्न राज्यों का जो वो समूह कौन सा था जो बाद में जो है आधुनिक राजस्थान बना? आपके ऑप्शन है ए बृहत राजपुताना, बी जो है मर्त्यस्य यूनियन, सी जो है बृहद राजस्थान की जो है संयुक्त राज्य और जो डी है राजपुताना क्षेत्र। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर ए बृहत बृहत राजपुताना। नेक्स्ट सत्ताईसवां क्वेश्चन है दोस्तों, 1935 में इसका नाम संयुक्त प्रांत किए जाने से पहले आधुनिक उत्तर प्रदेश को जो है किस नाम से जाना जाता था? आपके ऑप्शन है ए उत्तर भारत का जो है संयुक्त प्रांत, बी जो है आगरा व इलाहाबाद प्रेसिडेंसी, सी जो है आगरा व अवध का संयुक्त प्रांत और जो डी है आगरा इलाहाबाद व अवध का जो है संयुक्त प्रांत। दोस्त, दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर बी आगरा व इलाहाबाद प्रेसिडेंसी। नेक्स्ट अट्ठाईसवां क्वेश्चन है दोस्तों, आज तक भारत के कितने प्रधानमंत्रियों को भारत रत्न से जो है सम्मानित किया जा चुका है? आपके ऑप्शन है ए तीन, बी चार, सी पाँच और जो डी है सात। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर सी पाँच। नेक्स्ट दोस्तों, इसका दोस्तों उनतीसवां क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ दो में जो है फ्रेज फ्रेजर आयोग का गठन किस क्षेत्र में जो सुधार के लिए की गई थी? आपके ऑप्शन है ए सेना, बी शिक्षा, सी पुलिस और, और जो डी है सिविल सेवा। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर ए सेना। नेक्स्ट तीसवां क्वेश्चन क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में महात्मा गांधी ने पहला सत्याग्रह किस स्थान से जो है शुरू किया? आपके ऑप्शन है ए खेड़ा, बी जो है बारदोली, सी चंपारण और जो डी है साबरमती। दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर नंबर डी साबरमती से किया। आई होप आई होप कि दोस्तों की जो ये हिस्ट्री के टॉप थर्टी क्वेश्चन जो है आप सभी को पसंद आया होगा। तो प्लीज़ आप लोग आप लोग जो है अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी जो है इस वीडियो से मदद मिल सके। Thank you.
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better.